Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट के application form में जो हम फोटो, सिग्नेचर, थंब impression वगैरह जो अपलोड करते हैं वो NTA द्वारा इसको चेक किया जाता है और इसमें अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो ये NTA द्वारा एडिट के लिए इसमें ऑप्शन दिया जाता है। तो NTA ने इमेज करेक्शन के लिए ये ऑप्शन दे दिया है। तो अगर जिस कैंडिडेट के इमेज अपलोडिंग में कोई प्रॉब्लम है, यानी कि फ़ोटो ठीक नहीं है, फ़ोटो ब्लर हो रही है, सिग्नेचर ठीक नहीं है, इसके बाद में जो थंब impression वगैरह है, जो फिंगर impression है वो ठीक नहीं है, तो उसमें करेक्शन कर सकते हैं। लेकिन इसमें वही कैंडिडेट करेक्शन कर सकते हैं जिनके इमेज में कोई प्रॉब्लम है, NTA ने उनके इमेज में कोई प्रॉब्लम रेज की है या फिर कोई कमी निकाली है, तो वही कैंडिडेट इसके लिए एडिट कर सकते हैं। ये उनके लॉगिन में एडिट का ऑप्शन मिलेगा। तो एक बार हम देख लेते हैं, एक बार सभी स्टूडेंट अपना लॉगिन करके चेक कर लें कि उनके तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इमेज करेक्शन में। तो जैसे ही हम नीट की वेबसाइट पर विजिट करेंगे, NEET dot N T A dot nic dot in, तो इसमें आपको कैंडिडेट एक्टिविटीज़ में image correction NEET U G twenty two का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यहाँ पर application number, password, security pin यहाँ पर फिल करके साइन इन करना है। तो जैसे ही साइन इन करेंगे, अगर इस प्रकार का आपके पास में इंटरफेस आ रहा है, इसमें registration डिटेल्स कंप्लीटेड लिखा आ रहा है, व्यू application form कंप्लीटेड लिखा आ रहा है, व्यू पेमेंट डिटेल कंप्लीटेड लिखा आ रहा है और नीचे ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड कंफर्मेशन पेज का, तो आपके इमेज में कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ तक। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आपके मेल आईडी और मोबाइल नंबर पर एसएमएस भी आएगा, जो आपने यहाँ वेरीफाई कर रखा है तो ज़रूर एसएमएस आएगा। और यहाँ पर आपको एडिट का ऑप्शन भी मिलेगा, यहाँ पर एडिट इमेज का ऑप्शन मिलेगा आपको, तो उसमें आप करेक्शन कर सकते हैं। फिलहाल जिन जिन कैंडिडेट की कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें कोई यहाँ पर लिंक नहीं दिया गया है करेक्शन का। जिन कैंडिडेट्स के प्रॉब्लम है, NTA ने ये माना है कि इनकी इमेज में करेक्शन होना चाहिए, तो वो यहाँ पर उनके लॉगिन में लिंक दिया हुआ है, उस करेक्शन के लिंक पर क्लिक करके जिस भी पर्टिकुलर्स में, जैसे फोटो में, सिग्नेचर में, जिसमें भी कमी है वो दोबारा से री अपलोड कर दें। वहाँ उसी का पर्टिकुलर री अपलोड का ऑप्शन आएगा, उस पर आप री अपलोड कर दें। अगर इस प्रकार का इंटरफेस आपके पास में आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके इमेज वगैरह में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बिल्कुल सही है और NTA ने एक्सेप्ट कर लिया है। तो ये जानकारी थी इमेज करेक्शन के बारे में। आप ज़रूर एक बार चेक कर लें, हो सकता है आपके इमेज में प्रॉब्लम हो तो आपके एडमिट कार्ड रिलीज होने में प्रॉब्लम हो सकती है, उससे आप पहले ही इसको आप रेक्टिफाई कर लें ताकि ताकि आपके एडमिट कार्ड आने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो, एडमिट कार्ड रिलीज होने में कोई प्रॉब्लम ना हो।
तो ये जानकारी थी इमेज करेक्शन के बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।